Hello my dear friends, welcome to all of you in Chemistry Insights तो आप लोग का JMS का preparation बिल्कुल धमाकेदार तरीके से चलना हागा तो आपके साथ मैं कुछ strategy को share करने वाला हूँ और ये strategy के preparation को बहुत ज़्यादा boost कर देगा तो आप लोग बिल्कुल वीडियो के session के अंतक बने रहेगा वीडियो पसंद आएगा, please like कर देजगा, share कर देजगा दोस्तों में और आपको आने वाले कुछ वीडियो हमारे चैनल पर strategy से रेलेटर रहेंगे तो please सभी students subscribe कर देजगा ताकि आपको ये वीडियो के regularly updates मिलेंगे और आप अपने preparation को बहुत अच्छा से करते चले जाएंगे तो आज की इस वीडियो session में हम लोग क्या करेंगे chemistry, जो कि क्या है, jay means के लिए बहुत ज़दा most scoring subject है तो इसको कैसे prepare करना है आपको last three months में इसको कैसे prepare करना है तो इसी को लेकर के हम आपके साने कुछ बहतरीन सा strategy लेकर के आया है जहां पे हम लोग क्या करेंगे previous year के कुछ questions, number of questions का discussion करेंगे कि कि किस chapter से सबसे अधिक questions पूछे गया है ठीक है ना, और आपको किस परकार से त्यारी करना है आपको क्या sequence लेकर के चलना है chemistry में chapters का जिससे कि आप बिल्कुल अच्छे तरीके से preparation कर पाएंगे तो बिल्कुल वीडियो के आन तक बने डएगा ये वीडियो काफी ज़्यादा आपके लिए useful होने वाला है ठीक है, तो चलिए start करते से सेसन को बिना देर के वे कोई भी दिक्कत वाली बात होगी तो आप comment box में जाके comment करके मेरे से पूछ सकते हैं WhatsApp नमबर ये पुरभाइड किया गए Instagram का भी link पुरभाइड कर दिए Facebook का भी link पुरभाइड कर दिए आपको जैसे सुभधाओ आप मेरे से communicate करके मेरे से बात करके और आप अपने त्यारी को बहुत अच्छा कर सकते हैं ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते सेसन को बिना देर की वे हम लोग आज की सेसन में डिसकर्स करने वाले हैं कि chemistry subject को आप कैसे बहतर बनाएंगे last three months में सबसे पहले इसके लिए हम लोग क्या करते हैं जानते हैं कि जितने भी chapters हैं उससे last कुछ years में कितने questions पूछे गए हैं आप इस basis पे अंदाजा लगा पाएंगे कि कौन से chapter को कितना आपको एहमियत दे करके पढ़ना है ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फीजिकल के मिस्ट्री का डिसकस करते हैं यहाँ पर देखेगा कि आपको यह जो मैं दिखा रहा हूँ डाटा यह ज़स्ट प्रिवेश सेर के basis पे हैं ठीक है ना मतलब 2024 में जो questions पूछे गए हैं उसके basis पे हैं अभी तक आपका जैमेंस का 2025 का तो हम लोग अभी जो भी डिसकस करेंगे वो 2024 के basis पे डिसकस करेंगे मतलब 2024 में किस परकार से कितने questions पूछे गये थे कौन-कौन से chapter थे हैं ना उसके basis पूछे गये डिसकस करेंगे तो देखेगा फीजिकल केमेस्ट्री में ला सकते थे लेकिन आपके लिए बहुत ज़दा हो जाता समझे ना तो उतना का जोड़त नहीं है अभी चुकि आपको जैमेंस 2025 में जो आना है syllabus वो आल्मोस्ट समझे कि 2024 के कॉडिंगी syllabus आपका रहेगा तो इसलिए हम लोग 2023 को 22 को 21 को है ना इन सब के जो इन सब में जो आपको questions पूछे गए हैं उसको हम लोग अभी हटा के चले हैं लेकिन हाँ last जो आपको है धान से सुनिए का सब लोग यहाँ पर जो मैं आपको data प्रस्तूत कर रहा हूँ यह जो total में यहाँ लिखा हूँ यह क्या है तो 2019 से लेकर के और यह 2024 तक का आपका क्या है यह questions का संख्या है समझेंने जी मतलब last 5 years का आपको questions का संख्या है तो देखिए का सब लोग धान से यह आपका सबसे पहला chapter रहा क्या तो some basic concepts of chemistry और इसमें क्या है आपको 2024 में question पूछे गए 17 और उससे last 5 years को मिलाकर के 116 question पूछे गए 116 question तो आपके लिए यह chapter है अच्छा मतलब आप इसको focus कर सकते है ठीक है चलिए उसकी बाद देखिएगा next आपका क्या है atomic structure है atomic structure तो atomic structure में आपको 29 and 29 percent पूछे गए थे last year में इस 2024 में और आपको total अभी तक 5 साल में पूछा गया कितना 147 आप देखिएगा जहां से third में क्या है thermodynamics and thermochemistry तो उससे आपको 2024 में 23 question पूछे गए हैं है ना और 140 question last five years में पूछे गए हैं उसके बाद देखिएगा next आपका क्या है chemical equilibrium ये chapter आपको काफी छोटा chapter है काफी छोटा chapter आप समझो ना मात इसमें दो ही concept है ये एक law of mass section और एक लिट चार्टे रिप्रिंसपल आप इस दोनों का अच्छे से cover कर लो तो आपके पास देखिएगा last year में 10 question पूछे गए हैं और आपको last five years में total 58 question पूछे गए हैं देखिए redox reaction ये काफी छोटा chapter है और बहुत अच्छा chapter इसको पढ़ना चाहिए आपको समझे ना और physical chemistry के कौनकों से chapter को sequence wise करके पढ़ेंगे वो आपको समझा देंगे ताकि आपको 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 आसान हो जागा पढ़ना है इसको ठीक है तो redox reaction को देखिए का total 15 question पूछे गए हैं इस year 24 में और देख सकते हैं last five year में 80 question तो ये भी छोटा chapter है और अच्छा chapter है और question भी बहुत आसान पूछे दाते हैं इस chapter से तो आपको इसको करना चाहिए solution chapter जो class 12 पढ़ना है है ना उससे 24 question देख रहे हैं कितना ज़्यादा माईने रख रहा है 24 question और last five year में 135 questions पूछे गए हैं उसके बाद electro chemistry की में बात कर लूँ तो एlectro chemistry में total आपको question पूछे गए है 29 और आपको last five year में कितना है 128 ये chapter आपको आपको जेमेंस के point of view से काफी ज़्यादा important है chemical kinetics की बात करते ये भी छोटा chapter है और इसमें 19 question पूछे गए हैं इस year 2024 में और अब भी तक 2019 से लेकर के 2024 तक 125 question पूछे गए हैं तो आप इस हिसाब से देखेंगे तो आपके लिए जो ज़्यादा important chapter जो हो गया जिससे question मतलब समझो कि guarantee है कि पूछता ही पूछता है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा important जो हो गया वो आपको एक ये हो गया electrochemistry हो गया है ना ये solution chapter हो गया BBI समझे बात ना जी redox हो गया redox हो गया आप इसको ले सकते हैं उसके बाद देख सकते हैं आपका जी क्या हुआ atomic structure हो गया atomic structure हो गया आप इन सब chapter को एकदम अच्छे से लगा ही लो अब देखो भाई साहब आप क्या कि electrochemistry की है तो इससे related होता है redox इसको लगा लिए solution के तो solution से related होता है कौन mole concept आप इसको भी कर लेना भाई साहब इससे आपको integer tap के questions पूछे जाते हैं integer tap के याद रखीगा जो numerical tap के पूछे जाएंगे questions उसमें इसके मिल सकते हैं ठीक है नची thermodynamics और thermochemistry इसको करना इसलिए जरूरी होगा क्योंकि thermodynamics chapter जो है physics में भी है तो अगर physics के recording आप करते हैं तो यहाँ chemistry के recording यह वहला portion आपका हो जाएगा तो यहाँ पर तो question बने का chance रहेगा एक thermochemistry आपका क्या होता है इसका एक part होता है चोटा सा part और बहुत आसान chapter होता है यह बहुत आसान इसको बस लंबा है chapter दिखने से लेकिन है आसान इसका question आपसे हो जाएगा तो 23 marks का यहाँ भी है तो आपके लिए क्या है ना यहाँ पर BBI जो most important chapters करना है वो आप इन सब को कर लो ठीक है ना chemical equilibrium, ionic equilibrium इसको आप कर सकते हैं बिल्कुल भी यह वैसे भी आपका छोटा chapter से 10 question पूछा गया है क्योंकि अब जो जो जे इमेंस पूछा है जैसे कि देखे लास्ट टेर जो पूछा तरह 24 की हम बात करेंगे तो 2024 में जो पूछा है जिस तरीके से cut-up marks गया है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 2025 में भी ऐसे ही paper आएंगे और आपको ऐसे ही fight करना परेगा मतरब total total 25 के 25 question को आपको attempt लेना परेगा हर हालत में 25 question को आप attempt ले पाएंगे तभी जाकर कि आपका 23 हुआ 24 हुआ या 22 हुआ 22 हुआ या मालीजे 20 हुआ इतने तक questions अगर सही करते हैं तो आपके percentile अच्छे आएंगे याद रखी का इसलिए आपको 25 question को target करके चलना ही परेगा इसलिए सारे chapters को करना जरूरी है कैसे करेंगे इस chapter को ताकि आपका chemistry अच्छा हो सके इसको भी अभी हम दिखाएंगे तो बस हम पहले सारे के सारे chapters का discuss कर लेते हैं कि क्या weightage उसका है ठीक है? चलिए आगे बढ़ चलिए तो अब हम लोग discuss करते हैं कि inorganic chemistry में किस परकार से पूछेगे आपको questions और उसको कैसे करना है ठीक है? देखिए दो सब लोग धान से chapters की बात करेंगे inorganic chemistry में काफी कम chapter परने है और आपको अच्छा खासा score लेकर कि यहाँ पे आएगा डाटा दिखा रहा है आपको 2019 से लेकर के 2024 तक का डाटा है तो यह आपको total 107 questions आपको इसके पूछे गया है ठीक है जी? चलिए अब देखिएगा सब लोग धान से next अपका क्या है chemical bonding chemical bonding बहुत जादा आपको important है inorganic chemistry का तो इससे total 47 questions पूछे गया last आपको 5 years में total आपको 173 questions पूछे गया है आप हमेशा ध्यान रखना बच्चे कि chemical bonding इस inorganic chemistry का सबसे ज़्यादा important है most VVI आपको यह हो गया आप इसको कर लेते हैं तो बहुत सारे chapters के questions ऐसे ही हो जाएंगे P-block की मैं बात करो 13 से लेके total 18 तक की बात कर रहे हैं जिसमें आपको 13, 14, 11th क्या आते हैं and 15 to 18 क्या होता है 12th क्या आते हैं तो वो जो आपको है P-block का पोर्षन आपका उससे total 21 questions पूछा गया है total 21 questions पूछा गया और 178 questions अगर last 5 minutes की बात करेंगे तो 178 questions पूछा गया है अब सोच रहे होंगे कि 178 questions पूछा गया है और 2024 मात्रे किस questions पूछा गया है तो बात ऐसा है बाबू कि P-block का maximum portion को हटा दिया गया है तो आपको P-block में physical properties, chemical properties and कुछ compounds related ही चीज़ पूछ रहे हैं तो syllabus को काफी कम कर दिया गया है तो आपको इसलिए न तोटल आपका 21 questions ही बन पाया है और ज़्यादा तर questions ऐसा रहेगा जो आपको क्या होगा कि chemical bonding के concept से ही बन जाएगा तो इसलिए आपको ज़्यादा टेंसर लेने का ज़रूत नहीं P-block के लिए समझे ना चलिए D and F-block और ये भाई सहाब ये एकदम कम पढ़ना है एकदम आपको 12th class में ज़्याइमेंस के सलिए में कम पढ़ना है तो कम पर के ज़्यादा score आराम से कर सकते हैं देखी 45 questions पूछा गया है और आपको 2024 में 2024 में जो आपको number of exams हुए है ज़्याइमेंस के वो आपको हुए 20 है ना मतलब परतेई के ज़्याइमेंस में 2 questions 2 questions fix है कि परतेई ज़्याइमेंस में कम से कम at least जितनी भी examination है अगर 2 questions भी करते हैं तो 40 होता है आप माली जी किसी किसी shift में हो सकता 3 questions पूछ दिया गया होगा तो समझ रहने कि कितना ज़्यादा important है syllabus बाबू बहुत कम है यहना बहुत कम इसका syllabus है DNA block हा लेकिन आपको weightage देख सकते हैं कितना ज़्यादा है और आप last 5 year में देख सकते हैं 154 question मतलब आपको 2024 में ही बहुत ज़्यादा questions पूछा गया है ऐसे धानखना coordination chemistry भाई साहाब बहुत ज़्यादा important आपका यह chapter है बहुत ज़्यादा important है इससे देख सकते हैं 40 question पूछा गया है मतलब इससे भी 2 question पर देख सिप्ट में पूछा गया है और आपको 227 question पूछा गया है total 5 साल मिला करके आप इस बात ज़्यादा लागा सकते हैं कि कितना ज़्यादा यह important क्या है न कि NTA आपको हर छोटे बड़े topics question पूछ रहा है पहले क्या था कि जो CBC कड़क करता था तो वो क्या करता था आपको जो main topic होता था उसी से question पूछा था तलिन अब जो है NTA क्या कर रहा है पूरे topic को explore कर रहा है question आसान जरूर पूछ रहा है लेकिन topic को explore कर रहा है मतलब हर topic से छोटे-छोटे-छोटे questions को उठा ले रहा है मतलब किसी भी चीज को छोड़ने रहा है तो आप इस अनुसार देखेंगे तो आपको किसी भी topic को important मानना किसी भी topic को as a lightly पढ़ना वो आपके लिए बेवकूफी हो सकता है समझे ना इसलिए सारे के सारे topics को जो chapter में दे रहे हैं उसको अच्छे जंसे परेंगे और उसको courses करेंगे कि आप समझ जाए अच्छी तरीके से और memorize भी कर ले समझे ना तो ये चीज आपके लिए ज़्यादा beneficial रहेगा salt analysis देखेगा salt analysis से 16 questions पूछे गए 1224 में और 33 questions अब आप ये सोच रहे होंगे कि sir maadar 33 questions पूछा गया 5 साल में और ये sir 16 questions तो ये आप सही सोच रहे हैं कि 2000, 24 में इससे 16 questions मतलब आपको जादा तर questions इसी से पूछे गए है याद रखेगा मतलब इधर ही 2-3 साल में questions इससे पूछ रहे हैं उससे पहले questions इससे नहीं आते थे याद रखेगा इसलिए salt analysis topic को जरूर पढ़ लिजेगा और कैसे salt analysis इसका भी अभी हम आपको ये बताएंगे strategy बताएंगे कि किस परकार से topic का sequence बना के आपको पढ़ना है ताकि आपने vision बहुत अच्छे तरीके से कर पाएंगे तो अब हम लोग organic chemistry को move करते है organic chemistry का देखते हैं कि कितने questions पूछे के क्या इसका weightage है और किस परकार से त्यारी करेंगे वो भी आपको मैं बताऊंगा ठीक है तो चलिए सब लोग देखेंगे दहां से सबसे पहले chapters की बात करेंगे तो total 8 chapter आपको यहां पे है पढ़ने ठीक है total 8 chapter और 8 chapter मिला कि question आप देख सकते हैं कितने सारे questions पूछेगे तो सबसे पहले बात करते हैं यह जनरल और गनिक केमिस्ट्री इसमें क्या क्या आता है तो इसमें नोमिन क्लेचर नोमिन क्लेचर आइसो मेरिजम और electronic displacement effect electronic displacement effect types of reaction तो आप overall समझ सकते हैं आप जहां कहीं भी किसी इस्ट्रीचूसर ने पढ़े होंगे तीन चप्टर आपको प्रहाया होगा चार चप्टर आइसो मेरिजम है ना फिर आपको क्या तो नोमिन क्लेचर और फिर आपको क्या जीओ सी वन जीओ सी टू ऐसे गरके समझें ना तो यह चार चप्टर को मिक्स करके आप टोटल 83 कोसन देख सकते हैं पूछा है मतलब कोसन का वेटेज काफी ज्यादा यह चप्टर रखा है धान रखेगा ठीक है और आपको 260 कोसन पूछे गया है जिपका लास्ट 5 एर्स में यहां भी आपको क्या है लास्ट 5 समय सुर्धक लिए में देख सकते हैं तोंतल 22 को सन्स पूछा गया है लास्टीयर में और आपका 115 को सन्स पूछा गया जिब कालास्ट 5 वेसे और 113 को सन्स पूछा गया है रज Make पुछा गया है और यहां से 24 कोशन पूछा गया है और 129 कोशन पूछा गया है तो यह कुछ इस परकार से क्या है आपके पास मैं 2024 में पूछे गए कोशन का डाटा और लाश्ट फाइवर्स में जो कोशन पूछे गए उसका डाटा मैं बता दिया हूँ तो आप इस परकार से समझ चुके हैं कि कौन सा चेप्टर पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए तो मैं सबसे पहले कुछ BVI chapters का नाम लिख दूँगा और फिर कैसे sequence बना के आपको पढ़ना है आपको ये इस बात पर ध्यान अखना है तो देखते हैं कि किस परकार से 3 months का आपको strategy share करते हैं उसमें देखिया कि किस परकार से आप follow करेंगे और कैसे आप अपनी score को बढ़ा सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से में सब 100% तक बिल्कुल approach कर सकते हैं अगर आपके अंदर motivation बिल्कुल 4 डालने का है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को सबसे पहले आपको बात करते हैं फीजिकल केमिस्ट्री फीजिकल केमिस्ट्री आप इसमें क्या ऐसा sequence बनाएंगे हैं फीजिकल केमिस्ट्री की बा बना लेजी ठीक है ना तो चलिए सबसे पहले आप अगरे स्टार्ट करते हैं किससे मोल कॉंसेट्स से करेंगे मोल कॉंसेट्स पढ़ेंगे उसके बाद आप क्या करेंगे solution पढ़ेंगे क्योंकि ये दोनों का दोनों चैप्टर related होते हैं एक दूसरे से related होते हैं तो यहां विक को आप अपर नजी तो उसके बात बात करते ही से केंड्स की बात करते हैं और यह विक 3 का प्लान हो गया तो physics का भी आप लगा सकते हैं thermodynamics ठीक है ना आप physics का ये portion आप physics का लगा सकते हैं इसके साथ तो आप fourth week में आप इसको कर सकते कबर तो ये physical chemistry का schedule लहा है ना आप क्या कर सकते हैं सबसे पहले आप क्या करें chemistry को सुरुआत करेंगा तो मैं chemistry expert में बदा रहा आपको कि आप इस तरीकी से अगर लेकर चलेंगे तो आपका preparation वाकिए में बहुत अच्छा होगा सबसे पहले फिजिशन chemistry का mole concept solution को एक साथ कर लेंगे उसके बाद आप next week में detox को electro chemistry को एक साथ कर लेंगे उसके बाद आपका next week में तीन चप्टर को और next week में आपक है इस चप्टर को और इसके साथ physics का चप्टर लगा लेंगे क् कि फरोडारेंश्स इस रिलेट करता है समझहें बाताजीं चलिए तो यह आपको यह पूरा कपूरा एक 1-1 month का प्लान हो गया मतलब आप इसको क्या कर सकते हैं पूरा कप पूरा whole October आप इसको 152 है करते हैं देखेगा यह विक वन की बात करते हैं देखेगा सब लोग धान से आपको इसमें बहुत सतर्ता बरतनी है मैं वहाँ पे चप्टर छोड़ा हूँ तो आपको यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करना है एक विक में आपको क्या करना है एक विक के अंदर में दो चप्टर को खतम ही कर ले क्योंकि आपके पास समय कम है कोई क्लिर्फिजन करेंगे टिओरी रिविजन करेंगे एक और बात मेरी बात सुनी धान से आप जब रिवीजन कर रहे होंगे तो आपके पास जो अलेडी बने हुए नोट्स होंगे आप उसको रिभाइज करेंगे ना कि किसी भी टीचर का वनसाट वीडियो देखेंगे या कोई lecture पुराना पढ़ा होगा, recorder lecture आप उसको देखना चालू करेंगे, या फिर कोई नया लेक्चर चला आगा, उसको देखना चालू करेंगे, आपके पास जो notes डेबलेबल होगा, teacher से तो कहीं नहीं से तो पढ़े होगे, आप उस notes को डिविजन करना चालू करेंगा, notes को cover कर देने का, समझे बात के नहीं जी, है ना, यही चीज़े में बोला हूँ, नहीं तो आपको क्या होगा ना, कि पूरा का पूरा अगर lecture देखने के लिए बैठेंगे, तो आप एक सब्ता, एक chapter में निकाल देंगे, फिर भी आपका complete नहीं होगा, याद रखीगा इन बातो को, है ना, इसलिए आप अगर notes को revision करते हैं, तो आप एक दिन के अंदर में किसी भी एक chapter का notes अच्छे तरीके से revision कर सकते हैं, कुईकली उसको देख सकते हैं, और next two days में आप क्या कर सकते हैं, उसका धेर सारा questions बना सकते हैं, और फिर आप क्या कर सकते हैं, तो चौथा दिन आप इस परकार से कर सकते हैं, उसके बाद देखिएगा, विक 4 की में बात कर लो, तो आप इसमें सिर्फ salt analysis, salt analysis, salt analysis, इसमें क्या है ना, ये chapter क्या है समझे, ये practical chemistry की रूप में आपको कुछ books में हो सकता है लिखा हुआ, इस chapter में क्या है ना, कि जैसे आप परहे हैं क्या, DNA block P block परहें, इसके कई सारे ऐसे टेस्ट हैं, कई सारे टेस्ट हैं, उसको निकाल करके direct यहां पे place कर दिया, आप S block परहेंगे, S block को खेर हटा दिया है, hydrogen को हटा दिया है, तो आप S block परहेंगे, S block के भी कुछ reactions है, कुछ test हैं, उसको उठा के इसमें डाल दिया है, तो salt analysis ना पूरे inorganic chemistry में, जितने भी test हैं, सब को एक सार डाल के दिखा दिया आपको, तो वहां पर कुछ ऐसे test के बारे में पढ़ना है, कुछ radicals को पहचानना है, है ना, तो उस से related आपको चीज़ें पढ़ना है, तो आप इसको अंतिम में करेंगे, समझने जी, वैसे भी थोड़ याद रह एगा, यहाद रहेगा, यहाँ के बाद, यहाँ के बाद थोरा आप भूल सकते हैं, क्योंकि यहाँ के बाद कई सारे चीज़ में मिम्मराईज करने वाली है, कोईने मिस्टर में सब कुछ आपको याद रहेगा, लेकिन पी बॉलोक हो गया, ढीन एफ हो गया, कुछ याद करने पड़ सकते हैं तो आप इस चीज को आप अंतिम में कर सकते हैं मैं दिसंबर में आप कर सकते हैं तो वह आपके लिए ज्यादा बेहता रहेगा क्योंकि डिसेंट में परहवे चीज़ ना अधिक दिन अमतरब आपको जाम आ जाएंगे ठीके ना आपको जाने किसी भी शिफ्ट में आपको टीन से चार कोर्स तनिस लिए थैसलिए घरा हालत में इसको कभर कर लेते हो तो बहुत सारे चेप्टरें बन जाएंगे समझे बात ना जी इसलिए जियो सी को पूड़ा का पूड़ा एक सब्ता दे करके जितने अधिक साधिक questions हो आप कर सकते हैं अगर आपको questions का कमी पर जाए तो आप मुझे message कर देना मेरे पास बहुत varieties of questions है बहुत अच्छे questions है जिसको आप बनाएंगे तो आपका preparation बहुत ज़्यादा ऊपर लेवल तक चला जाएगा ठीक है ना यह चलिए यह था आपको जीव सी का आप इसको क्या कर सकते हैं week number two में कर सकते हैं एक साथ कर सकते हैं और इसके कई सारे reactions आपको similar मिलेंगे कई सारे reactions organic chemistry के लिए ज़्यादा टेंसल लेने के जवरत नहीं है देखे आप अगर इस चप्टर को बहुत अच्छे तरीके से कर लिए क्या है ना कि इसके बहुत सारे reactions ना आपको आने वाले chapters में मिलेंगे इसलिए ज़्यादा टेंसल लेने के जवरत नहीं है इसको आप बहुत अच्छे से कर लो एक एक reaction को उसके mechanism के साथ समझ लो उसके बाद आपको इसके सभी reactions सारे चप्टर में repeat करेंगे और सारे चप्टर में काम आएंगे है ना है लोकेंस है लोकेंस की बात करेंगे इसमें भी आपको जी उसी टू के बहुत सारे आपको reactions इसमें काम आएंगे समझे ना उसके बाद दिखीएगा next आब बात करते है week number 3 की बात करते है इन दोनों चप्टर को आप लगा लेना अच्छे तरीके से हैं ना इन दोनों चप्टर को मिलाके अभी questions आपको पूछे जाते हैं अच्छे खासे समझें ना इन दोनों को मिलाके पूचह कुछे जा सकते हैं कितना तीन को मिलाकर पूचह दा सकते हैं कितन जी दो there कि सबढ़ यादरखिए 2 से 2-3 को मिला के पूचह जा सकते हैं टीक है चलिए वी क नमर 4 की में बात करो लोगी कुछ लागे टीक है यह आपको कै इन दोनों के मिलाकर सूझ पूचह लगभग तीन को सब्सक्राइब पूछे देंगे इन दोनों को मिला करके समझे बात ना जी और लास्ट जो हो गया आपका जी लास्ट जो हो गया विक नमर फाइब में जो की बहुत छोटा चप्टर है समझे ना तो आप बायो मॉलेकुल को दो दिन के अंदर में भी कवर कर स सकते हैं मतलब इसमें ज्यादा समय मत दिजेगा यह आप इसमें टूटेज दिजेगा कैसे पढ़ना है तो जो टीचर आपको पढ़ाएंगे उनके नोट से पढ़िए नहीं है एंसी आटो को एक बाए अच्छे से पढ़ जाईए और उसके बाद आप जे इमेंस के कोस्ट को पूरा NCIT और उसके साथ साथ जो आपको कोस्टों करेंगे हैना तो जितने भी आलाग आलाग आपका टेस्ट दे रखें उस टेस्ट को चार-पांच टेस्ट है चार-पांच तरीकी का टेस्ट को और दो-तिन रियक्शन है उसको आप क्या करेंगे रिफरेंस बुक से पढ कायो मलकस का कवर हो जाएगा तो आप अगर ये estéस को फॉलोव करते हैं आप घ्र पैले आपको लगाना क्या है जी सबसे पहले आपको जो कभर करना करना है वह क्या करना है इंस्पे अगर जैकर क्षिचे का लें चेंट क्यों कि अभी अगर यह पढ़ लेंगे तो अभी से जेई में लगभग four months के difference है तो four months के difference से लगभग जी तो अभी आगर पढ़ लेते हैं तो आपके पास ना क्या है कि यह जादा दिन तक याद रहे पाएगा क्योंकि यह पूरा का पूरा mathematical calculation से भरा हुआ होता है तो mathematical calculation वाली चीज ना याद रह पाते हैं लेकिन जो theoretical चीजे हो और करेंगे क्योंकि organic chemistry के reactions को ना grip करना थोरा सा थोरा सा difficult होता है organic chemistry में आपको extra effort लगाना पड़ता है थिओरी पढ़ने के साथ साथ को करना परता है तो यहां पर थोरा सा difficult हो जाता है आद तो उसके बाद आप next में क्या करेंगा organic को तीसरा में क्या करेंगे जी आप इन और को करेंगे और inorganic courses करेंगे कि विल्कुल इसको अगर यहां से सुरू किये हैं तो examination तक examination से पहले तक मतलब मैं तो आपको बता बना कि देंगे December तक लेकिन आप courses कर सकते हैं अगर 15 भी जैन तक जाए तो कुई दिकत नहीं 15 जैन तक भी आप क्या कर सकते हैं इसको कर सकते हैं का कि इसमें कुछ ऐसे reactions हैं जो आपको थोरा सा याद रखने के जुरूत परते हैं समझे न तो आप अगर इस strategy को follow करेंगे तो मैं definitely कहता हूं hundred percentile तक आप पहुँच सकते हैं आप hundred percentile तक पहुँच सकते हैं और हमारा यह तो आपक के strategy के लिए होगा हमारा strategy आ रहा है जैन मेंस के लिए पूरा का फिजिक्स को chemistry को math को किस परकार से आप लेके चलेंगे मैं complete उसका strategy 20 minutes का 15 to 20 minutes का मैं वीडियो लेकर क्या हूंगा पूरे chapter wise weightage के साथ हम लोग discuss करेंगे वहाँ पे तो बिल्कुल मेरे चैनल को subscribe कर लिजे और बिल्कुल बने डेगा हमारे channel से related आपको छोटे-छोटे tips में देता रहूंगा है ना और जो भी कुछ आपको need होगा जो अगर struggling mentorship चाहते हैं तो मेरे watch and number पे if you ask कर सकते हैं अप और अपनेर प्रिकषन को बहुत अच्छा कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स चैनल में मरे जे मिंस के strategy टान को लेकर के 90 देज में कैसे आप प्रिकरशन करेंगे आच्य तरिके से ठीके में मिल 10 एंड इक्स वीडियो से से में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर त्यारी करते रहेगा